अस्सलाम वालेकुम। आज हम स्टडी कर रहे हैं topic number 2.3.5 which is related about the acceleration. तो आज के लेक्चर में हम डिस्कशन करेंगे about the acceleration, positive acceleration, negative acceleration, radial acceleration, average acceleration, instantaneous, uniform and variable acceleration. तो हम इन तमाम टॉपिक्स को वन बाय वन डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम एक्सप्लेन करते हैं कि What is acceleration, फिर उसके बाद उसकी जो टाइप्स हैं यानी positive acceleration से लेकर variable acceleration, उसको हम with the help of example discuss करेंगे। तो सबसे पहले हम acceleration को एक्सप्लेन करते हैं। Acceleration को हम यूँ डिफाइन करते हैं कि the measure of change in velocity with the passage of time is called acceleration. या इसको हम यूँ भी डिफाइन करते हैं कि the rate of change of velocity is called acceleration. इसका मतलब यह है कि टाइम के साथ वेलोसिटी में जो चेंजेस आती हैं उस चेंजेस को अगर हम मेजर करें तो उसको हम acceleration कहते हैं। और इसका भी यही मतलब है कि टाइम के साथ वेलोसिटी में चेंजेस को हम acceleration कहते हैं। अब ये चेंजेस किस तरह है इसको हम एक्सप्लेन करेंगे, लेकिन पहले हम मैथमेटिकल इक्वेशन इसका लिखते हैं कि मैथमेटिकली acceleration को किस तरह डिफाइन किया जाता है। उसके बाद हम वेलोसिटी में जो चेंजेस आते हैं उसको हम एक्सप्लेन करेंगे। मैथमेटिकली acceleration को हम यूँ लिखते हैं कि acceleration is equal to change in velocity divided by elapsed time, यानी जितना टाइम गुजरता है। इसको हम यूँ लिखते हैं कि acceleration जिसको हम ए से रिप्रेजेंट करते हैं और इसके ऊपर जो है एक वेक्टर का निशान होना चाहिए। So acceleration is equal to change in velocity को हम रिप्रेजेंट करते हैं डेल्टा वी से, और वेलोसिटी चूँकि वेक्टर क्वांटिटी है तो this will be divided by change in time या जो टाइम गुजरता है, तो इसको हम यूँ लिखते हैं। यहाँ पर डेल्टा वी को हम यूँ लिख सकते हैं final velocity minus initial velocity, यानी कि V F minus V I divided by final time T F minus initial time T I. This is the mathematical equation of acceleration.
अब चूँकि दोस्तों हमें पता है कि वेलोसिटी जो है ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो इस तरह acceleration जो है ये भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। इसका मैग्नीट्यूड होता है और ख़ास डायरेक्शन भी होती है। और इसकी यूनिट अगर हम फाइंड आउट करना चाहें तो उसको हम इस इक्वेशन के थ्रू फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ पे वेलोसिटी की जो यूनिट है वो मीटर पर सेकेंड है और टाइम की जो यूनिट है वो सेकेंड है। तो ये और ये आपस में मिल जाएंगे, so this will become equal to second square. तो लिहाजा हम कह सकते हैं कि acceleration की यूनिट जो है वो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है। और एक बात ये नोट कर ले कि acceleration जो है it is the measure of how rapidly the velocity is changing. यानी मतलब यह है कि acceleration हमें ये बताते हैं कि वेलोसिटी में कितनी तेज़ी के साथ और कैसे चेंजेस आते हैं। तो अब हम आते हैं कि वेलोसिटी में चेंजेस कैसे आते हैं। तो वेलोसिटी में चेंजेस जो है वो दो तरीके से होती है। एक मैग्नीट्यूड चेंज होता है, दूसरा जो है डायरेक्शन चेंज होती है। अब मैग्नीट्यूड जो है या तो इंक्रीज होता है, यानी वेलोसिटी में जो चेंजेस है या तो वेलोसिटी इंक्रीज होती है या वेलोसिटी डिक्रीज होती है। इसका मतलब है कि वेलोसिटी या इंक्रीज है या डिक्रीज है, और दूसरा जो है वो डायरेक्शन की वजह से चेंजेस आती हैं। यहाँ पे मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी से मुराद है स्पीड। जैसे कि हम वेलोसिटी के बारे में जब डिस्कशन कर रहे थे पिछले लेक्चर में, वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि वेलोसिटी की जो मैग्नीट्यूड है वो उसकी स्पीड है। जब स्पीड इंक्रीज या डिक्रीज होता है तो इसका मतलब यह है कि मैग्नीट्यूड या इंक्रीज या डिक्रीज होता है वेलोसिटी का। दो चेंजेस यहाँ पे हो सकते हैं और एक ये, यानी इंक्रीज डिक्रीज और डायरेक्शन। तो इन तीनों की वजह से जो चेंजेस आते हैं उसको हम डिफरेंट नाम देते हैं। अगर वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड जो है वो इंक्रीज हो रहा है तो ये एक चेंज है, तो इस वक्त इस चेंजेस को हम positive acceleration कहते हैं। लेकिन अगर मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी डिक्रीज हो रहा है तो उस वक्त जो acceleration प्रोड्यूस होती है उसको हम negative acceleration कहते हैं। और जब डायरेक्शन की वजह से चेंजेस प्रोड्यूस होते हैं वेलोसिटी में उसको हम radial acceleration कहते हैं। अब हम इन तीनों को वन बाय वन एक्सप्लेन करते हैं। तो सबसे पहले हम positive acceleration को एक्सप्लेन करते हैं। positive acceleration को हम जो डिफाइन करते हैं कि the acceleration in which the magnitude of velocity increases with the passage of time is called positive acceleration.
यानी वो acceleration जब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड जो है टाइम के साथ इंक्रीज होता है तो उस वक्त वेलोसिटी में जो चेंजेस है उसको हम
positive acceleration कहते हैं।
फॉर एग्जांपल एक ऑब्जेक्ट है जो इस पॉइंट से इस पॉइंट बी तक जाता है, यानी अगर ये पॉइंट बी है और ये पॉइंट ए है, इस पॉइंट ए पे इसकी वेलोसिटी जो है वो 10 मीटर पर सेकेंड है और जब वो यहाँ पे पॉइंट बी पे पहुँचता है तो यहाँ पे इसकी वेलोसिटी चेंज होती है, मीटर पर सेकेंड होती है। तो इस वक्त जो acceleration प्रोड्यूस होगी उसको हम positive acceleration कहते हैं और उसको हम यूँ फाइंड आउट कर सकते हैं कि acceleration which is equal to final velocity V F minus initial velocity V I divided by change in time, यानी कि T F minus T I. यहाँ पे अगर टाइम जो है लेट सपोज मैं कहता हूँ कि वन सेकेंड है और जब ये यहाँ पे पहुँचता है तो यहाँ पे इसकी टाइम टी एफ यानी फाइनल टाइम जो है वो फाइव सेकेंड हो जाता है। तो this will be equal to
यहाँ पे फाइनल वेलोसिटी जो है वो 15 मीटर पर सेकंड है, 15 मीटर पर सेकंड,
और इनिशियल वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकेंड है। तो this will be equal to five minus one, this will be equal to five divided by four, यानी फोर सेकेंड में वो यहाँ से यहाँ तक पहुँचता है। तो जब हम फाइव को फोर पे डिवाइड करेंगे तो we will get one point two five metre per second square. तो इस वक्त जो इसकी acceleration होगी वो 1.25 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होगी और इस acceleration को हम positive acceleration कहते हैं। अब हम negative acceleration को एक्सप्लेन करते हैं। negative acceleration को हम ये डिफाइन करते हैं कि the acceleration in which the magnitude of velocity decreases with the passage of time is called negative acceleration. ये जो है negative acceleration है। तो इसको हम यो एक्सप्लेन कर सकते हैं कि लेट सपोज ये पॉइंट ए है और इस पॉइंट ए पे किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी जो है इनिशियल वेलोसिटी वो इक्वल है 15 मीटर पर सेकेंड और जब वो पॉइंट बी पे पहुंचता है तो पॉइंट बी पे इसकी वेलोसिटी जो है वी एफ वो इक्वल है 10 मीटर पर सेकेंड और वो जो है पॉइंट ए से पॉइंट बी तक जो है 5 सेकेंड में पहुंचता है। तो इस वक्त जो इसकी acceleration होगी उसको हम negative acceleration कहते हैं क्योंकि वेलोसिटी यहाँ पे डिक्रीज हुई है। तो इसको अगर मैं फाइंड आउट करना चाहूँ तो acceleration will be equal to final velocity जो कि 10 मीटर पर सेकेंड है माइनस इनिशियल वेलोसिटी जो कि इक्वल है 15 मीटर पर सेकेंड और टाइम जो है वो 5 सेकेंड है। तो this will be equal to minus five divided by five. तो we will get acceleration will be equal to Minus one metre per second square. तो इस वक्त जो है इसकी जो acceleration होगी उसको हम negative acceleration कहते हैं। इस सिचुएशन में जो इसकी डायरेक्शन होगी, फॉर एग्जांपल अगर ऑब्जेक्ट जो है ए से बी तक मूव कर रहा है तो acceleration की डायरेक्शन जो है वो फ्रॉम बी टू ए होगी, opposite to the motion of a body होगी। तो इस acceleration को हम negative acceleration कहते हैं। अब आते हैं radial acceleration की तरफ। radial acceleration की डिफिनीशन हम ये करते हैं, the acceleration which is produced due to change in direction of velocity is called radial acceleration. यानी वो acceleration जो डायरेक्शन की वजह से प्रोड्यूस हो रही हो उसको हम radial acceleration कहते हैं। फॉर एग्जांपल ये एक पाथ है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट जो है वो मूव कर रहा है ये, और इस पॉइंट पे इसकी डायरेक्शन ये है, लेकिन वो जब यहाँ पे पहुँचता है तो डायरेक्शन चेंज होती है। तो जब वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज होती है तो radial acceleration प्रोड्यूस होती है। तो such type of acceleration is called radial acceleration. अब आते हैं average acceleration की तरफ। average acceleration को हम यूँ डिफाइन करते हैं कि the total changes in velocity divided by total time taken is called average यानी वेलोसिटी में टोटल चेंजेस को अगर हम टोटल टाइम पे डिवाइड करें तो उस acceleration को हम average acceleration कहते हैं।
acceleration.
फॉर एग्जांपल एक ऑब्जेक्ट है जो यहाँ पॉइंट ए पे है और ये मूव कर रहा है फ्रॉम ए टू बी, और ए और बी के दरमियान जो डिस्टेंस है वो सिक्स मीटर का है। अब इस डिस्टेंस को या डिस्प्लेसमेंट को मैं डिवाइड करता हूँ इन डिफरेंट पार्ट्स, तो मैं सपोज करता हूँ कि यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस है वो वन मीटर है, और फिर यहाँ से यहाँ तक जो है वो टू मीटर है, और फिर यहाँ से यहाँ तक थ्री मीटर है। अब जब ऑब्जेक्ट इस पॉइंट से इस पॉइंट तक पहुँचता है तो उस वक्त उसकी वेलोसिटी जो होती है वो टू मीटर पर सेकेंड होती है, और जब ये यहाँ से यहाँ तक पहुँचता है तो उसकी वेलोसिटी सिक्स मीटर पर सेकेंड होती है, और फिर जब ये इस पॉइंट से इस पॉइंट बी तक पहुँचता है तो इसकी वेलोसिटी एट मीटर पर सेकेंड होती है। अब जब जो चेंजेस है उसको मैं दो तरीके से फाइंड आउट कर सकता हूँ। एक ये कि मैं अगर कंसीडर करूँ कि ये टू मीटर और सिक्स मीटर में कितना फ़र्क है, कितना डिफरेंस है, वो फोर मीटर पर सेकेंड है, और फिर सिक्स और एट के दरमियान जो है वो टू मीटर पर सेकेंड है। तो इस टोटल चेंजेस को मैं ऐड करता हूँ, यानी acceleration is equal to Four metre per second plus two metre per second. और इसको मैं टोटल टाइम पे डिवाइड करता हूँ। लेट सपोज यहाँ से यहाँ तक टाइम जो है वो सिक्स सेकेंड लगा दिया है, तो यहाँ पे six divide by six is equal to one metre per second square हो जाएगा। तो इस वक्त जो acceleration है वो वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगी। या इसको मैं डायरेक्ट यूँ भी कर सकता हूँ कि इनिशियल वेलोसिटी जो है वो टू मीटर पर सेकेंड है और final velocity eight metre per second है, तो eight minus two divided by six is equal to six divided by six is equal to one metre per second square. तो ये जो है हमारे पास acceleration हो जाएगा और इस acceleration को मैं average acceleration कहता हूँ। average acceleration को हम इस नोटेशन से डिनोट करते हैं। अब आते हैं instantaneous acceleration की तरफ। instantaneous acceleration को हम यूँ डिफाइन करते हैं कि the acceleration of a body at a particular instant of time is known as instantaneous acceleration. मतलब यह है कि टाइम बहुत कम हो, अप्रोचेस टू ज़ीरो हो, तो उस वक्त जो acceleration होती है उस acceleration को हम instantaneous acceleration कहते हैं, यानी in very short interval of time, और वो टाइम जो है अप्रोचेबल हो टू ज़ीरो। तो इसको हम मैथमेटिकली यूँ लिखते हैं कि acceleration is equal to limit delta t approaches to zero, change in velocity divided by change in time is called instantaneous acceleration. अब हम एक्सप्लेन करते हैं uniform acceleration को। uniform acceleration को हम यूँ डिफाइन करते हैं कि a body is said to be moving with uniform acceleration if equal changes occur in velocity in equal intervals of time. यानी कि वेलोसिटी में चेंजेस ऐसे हैं कि वो इक्वल है और टाइम भी इक्वल है। उसको मैं ये एक्सप्लेन करता हूँ कि लेट सपोज एक पॉइंट ए है और एक पॉइंट बी है, दोनों के दरमियान सिक्स मीटर का फासला है और इसको मैं इक्वली डिवाइड करता हूँ तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है टू मीटर है और फिर यहाँ से यहाँ तक भी टू मीटर है और फिर यहाँ से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक भी टू मीटर है। अब मैं सपोज करता हूँ कि यहाँ से यहाँ तक जो है इसकी जो वेलोसिटी है वो टू मीटर पर सेकेंड है और फिर यहाँ से यहाँ तक जो इसकी वेलोसिटी होती है वो फोर मीटर पर सेकेंड होती है और फिर यहाँ से यहाँ तक जो इसकी वेलोसिटी है वो, वो सिक्स मीटर पर सेकेंड है। तो अगर इसको हम देखा जाए, इस ये टू मीटर पर सेकेंड है वेलोसिटी और ये भी मीटर पर सेकेंड है वेलोसिटी, तो इनके दरमियान जो डिफरेंस है वो टू मीटर पर सेकेंड है।
अगर इसको हम देखें 4 मीटर पर सेकंड है और ये 6 मीटर पर सेकंड है, तो यहाँ पे भी चेंजेस 2 मीटर पर सेकंड है। तो इसके दरमियान जो चेंजेस है वो 2 मीटर पर सेकंड है और इसके दरमियान भी 2 मीटर पर सेकंड है। तो फिर इस वक्त जो इसकी acceleration होती है उस acceleration को हम uniform acceleration कहते हैं। अब हम एक्सप्लेन करते हैं variable acceleration को। Variable acceleration को हम यूँ डिफाइन करते हैं कि a body is said to be moving with variable acceleration if unequal changes occur in velocity in equal intervals of time. यानी मतलब यह है कि अगर चेंजेस यूनिफॉर्म ना हो वेलोसिटी में और टाइम सेम हो तो फिर इस वक्त जो है जो acceleration होती है उस acceleration को हम variable acceleration कहते हैं। तो this is something about the acceleration and types of acceleration. Thank you.